नमस्कार सभी किसान भाइयों को। मेरे पीछे आप मेरी जो सरसों की फसल है वो देख सकते हैं। ये काफ़ी बड़ी हो गई है और काफ़ी हरी भरी है और इसके अंदर फूलों की संख्या भी बहुत ज़्यादा आई हुई है। और इसके अंदर हमने अभी तक एक भी पानी नहीं दिया है और ना ही इसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा खाद वगैरह डाली है। तो इतनी बेहतरीन फसल कैसे है हमारी, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और आगे आने वाले समय में इसके अंदर कोई भी बीमारी ना आए या फिर कौन कौन सी बीमारी आती है, उनका बचाव हमें कैसे करना चाहिए, इसके बारे में भी हम आपको बताएँगे। अगर इस तरह की खेती बाड़ी से संबंधित वीडियो आपको देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और दूसरे किसानों के साथ जरूर शेयर करें। तो यहाँ पे जो सरसों की फसल है ना, वो टाइम से लगा दी गई थी। 20 अक्टूबर के आसपास यहाँ पे बिजाई हो गई थी। एक तो हमने जो अपना खेत है वो खाली रखा हुआ था, क्योंकि फसल चक्र अपनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो बारिश की नमी थी उसी के अंदर ही इस जो सरसों है इसका जर्मिनेशन हो गया था और बहुत ही अच्छी होती है वो सरसों जो बारिश के की जो नमी होती है, बिना पलेवे वाली सरसों जो होती है, उसके अंदर तेल की मात्रा भी ज़्यादा होती है, उसकी हाइट भी कम रहती है, फुटाव उसके अंदर ज़्यादा होते हैं। लंबी से लंबी इसकी जो जो अपनी ये फलियाँ होती है ना, ये जो वाला जो मेन हिस्सा होता है ये भी इसका काफ़ी लंबा जाता है, जिससे हमारी सरसों की पैदावार है वो अच्छी मिलती है। तो ये हमने शुरुआत से ये चीज़ सोच रखी थी कि अपने फसल चक्कर अपनाएंगे और सीजन में एक बार अपनी दो तीन साल में एक बार अपनी खेत को है वो खाली भी छोड़ेंगे, जो अपनी खरीफ वाली फसल होती है उस सीजन के अंदर। तो ऐसा ही हमने किया था। और साथ में ही हमने अकेला डीएपी ना बो करके हमने मल्टी न्यूट्रिएंट वाला खाद बोया था। आप इसके अंदर एनपीके ले सकते हैं, बीस बीस बीस, उन्नीस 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 ऐसी आ रखी है, और आजकल बीस बीस जीरो तेरह भी आ रखी है, वो भी आप ले सकते हैं। या फिर इसके अलावा और भी कई सारी एनपीके ग्रेड हैं वो ले सकते हैं। हमने इसके अंदर लिया था यारा मिला कॉम्प्लेक्स, जिसके अंदर बारह ग्यारह अठारह एनपीके ग्रेड आती है, साथ में सल्फर और मैग्नीशियम भी आता है। तो एक बार उसकी बिजाई करके और उसके बाद हमने सरसों की बिजाई की थी, जिससे खाद की पूर्ति लंबे समय तक होती रहेगी और हमें एक्स्ट्रा कोई भी खाद डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे से ही फुटान है वो बहुत अच्छे चले हुए हैं और फुटान के अंदर से भी फुटान आप देख सकते हैं। तो इसे कुल मिलाकर के बहुत ही अच्छी फसल है और फूलों की मात्रा भी इसके अंदर अच्छी आई हुई है। अब बात करते हैं कि आगे भी ये इतनी स्वस्थ रहे उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। साथियों, इस फसल के अंदर अब तक हमने एक स्प्रे भी मार दी है, वो है फंगीसाइड की स्प्रे, जिसके अंदर हमने ली थी विलोवुड कंपनी की डायमोक्सा करके दवाई आती है, वो ली थी हमने और उसकी एक स्प्रे निकाल दी थी। इस स्टेज से पहले आप दो स्प्रे भी निकाल सकते हैं, एक बिल्कुल छोटी होती है और अपनी ग्रोइंग स्टेज पे होती है ना, उस टाइम पे भी ले सकते हैं, या फिर एक ही स्प्रे इस स्टेज के ऊपर या इससे थोड़ी सी कम होती है उस टाइम पे जब भी इसके अंदर से घूमने की जगह बच जाए ना, यानी कि काफ़ी बड़ी हो गई है अब तो इसके अंदर स्प्रे करना पॉसिबल नहीं है। इससे छोटी हो, जब फूल बनने स्टार्ट होते हैं ना उस टाइम पे, या फिर थोड़े बहुत फूल बन जाते हैं उस स्टेज के ऊपर एक स्प्रे आप निकाल दे फंगिसाइड की, उससे फ़ायदा हमें बहुत ज़्यादा होगा। एक तो जो आप देखते हैं थोड़ी सी बड़ी होने के बाद बीच बीच में कहीं कहीं से है ना इसका तना है वो थोथा रह जाता है, यानी कि उसके अंदर फंगस बन जाती है। और हम सोचते हैं कि ज़्यादा गहरी सरसों थी, हवा नहीं लग पाई, धूप नहीं लग पाई, इस कारण है वो, लेकिन वो बीमारी के कारण होता है साथियों। तो आप एक फंगिसाइड की स्प्रे ज़रूर निकाल दें, इससे आपकी पैदावार बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। कंपनी वाले जितना बोलते हैं ना कि चौदह क्विंटल पंद्रह क्विंटल, एक्चुअल में इतनी निकल जाती है। अगर हम जैसी फसल बोते हैं और शुरू से आखिर तक बीमारियां ना आए तो मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ चौदह क्विंटल तक भी आप सरसों एक एकड़ से ले सकते हैं। और इस बार हमें कितनी पैदावार मिलेगी उसकी भी आपको बताएंगे। उम्मीद है कि बारह तेरह क्विंटल बड़े आराम से निकल जाएगी। एक हमने इसके अंदर मल्टी न्यूट्रिएंट की भी स्प्रे निकाल दी थी, जिसके अंदर मैंने बायो ट्वेंटी लिया था, जो कि ओमेक्स कंपनी का आता है, जिसके अंदर लगभग चौदह से पंद्रह तरह के मल्टी न्यूट्रिएंट आते हैं, तो वो भी हमने लिए थे। और अगर इस तरह से छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे ना तो आपकी फसल वो बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी। अब बात करते हैं कि पानी का क्या शेड्यूल है। अभी तक हमने एक भी पानी नहीं दिया है। उसका कारण ये है कि जब ये थोड़ी बहुत बड़ी होने लगी थी ना, उस टाइम पे एक अच्छी बारिश हमारे एरिया के अंदर हो गई थी, तो उस वजह से हमने जो पानी की कमी थी ना वो बारिश ने पूरी कर दी, और उस वजह से हमने इसके अंदर कोई भी पानी नहीं दिया है। अब आने वाले दस एक दिन के अंदर एक पानी दे देंगे, तो एक तो आगे फरवरी के अंदर जितना भी पाला पड़ेगा ना उससे इसकी बचाव हो जाएगा, एक भी बीज है वो नहीं मरेगा और सारे के सारे दाने वो मोटे हो जाएंगे। इसी तरह से आप भी आने वाले समय के अंदर अपनी फसल की सुरक्षा कर सकते हैं। एक तो पानी उसके अंदर दें अवश्य, और साथ में सल्फर की मात्रा अपने फसल को जरूर दें। चाहे आप दानेदार सल्फर भी छिड़क सकते हैं, पाउडर वाला सल्फर भी ले सकते हैं। एनपीके बीस बीस जीरो तेरह जो आती है वो भी आप छिड़क सकते हैं, या फिर अकेला जो लिक्विड सल्फर आता है ना उसकी एक स्प्रे भी आप निकलवा सकते हैं अपनी फसल के अंदर। तो इस तरह से आप अपनी फसल का ध्यान रख सकते हैं और एक बहुत ही अच्छी पैदावार आपको मिलेगी। जानकारी पसंद आई है साथियों तो इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें और दूसरे सरसों उत्पादक किसानों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।